Hello friends, Anju stitching idea channel पर आपका स्वागत है। मैं अंजू, आज मैं आपको बच्चों का pencil box बनाना बताऊंगी। आप इसको घर पर छोटे से कपड़े से बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। इसके लिए मैंने एक सीट तैयार की है, इसके बीच में आप फोम डाल सकते हैं। इसकी चौड़ाई रहेगी ग्यारह इंच, इसकी लंबाई रहेगी साढ़े आठ इंच। इसको हम इस प्रकार से लंबाई की साइड से इस प्रकार से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। कॉर्नर पर हम डेढ़ इंच का मार्क करेंगे और डेढ़ इंच का ही हम ये मार्क लंबाई में लेंगे। दूसरे कॉर्नर पर भी हम इसी प्रकार से मार्किंग करेंगे डेढ़ बाई डेढ़ इंच की। अब हमें डेढ़ इंच का नीचे कॉर्नर पर बंद वाली साइड मार्क करना है और डेढ़ इंच का ही ये लंबाई में लेना है हमें मार्क, यानी कि डेढ़ बाई डेढ़ इंच का हमें चारों कॉर्नर पे मार्क करना है। अब जहाँ पर हमने मार्किंग की है वहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अब हम इसको ओपन करेंगे। यहाँ पर हम चैन को उल्टा रखेंगे और एक सिलाई से हम चैन को इसके साथ में सील कर अटैच कर देंगे। अब इसको अंदर की साइड फोल्ड करेंगे सिलाई मार्जिन को और एक सिलाई हम इस चैन के ऊपर से चला देंगे। अब हम इस पार्ट को यहाँ से इस प्रकार से रखेंगे इसके ऊपर और इसके साइड भी हमें चैन अटैच करनी है दूसरी साइड। अब हम इसको इस प्रकार से चैन को खोलकर अलग करेंगे और यहाँ से हम सिलाई मार्जिन को दबाएंगे और एक सिलाई इसके ऊपर भी लगाएंगे। अब हम इसको साइड में से सिलाई लगानी है। डबल फोल्ड करके दूसरी साइड से भी मैंने सिलाई लगा ली है, दोनों साइड हमने सील ली है। अब हमें नीचे वाले कॉर्नर को इस प्रकार से फैलाकर कॉर्नर को हमें पकड़ना है यहाँ से और इसके ऊपर हमें डबल सिलाई लगानी है। सेम तरीके से हमें दूसरा कॉर्नर भी इसी प्रकार से पकड़ना है और इसके ऊपर भी हमें डबल सिलाई लगानी है। अब हम इसको सीधा कर लेंगे और इसके अंदर हम रनर डाल देंगे और अब हम इसको वापस से उल्टा करेंगे। अब हमें ये वाला ऊपर वाला कॉर्नर इस प्रकार से फैलाना है जहाँ पर हमने चैन अटैच की और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है।
दूसरे कॉर्नर को भी हम देखिए इस प्रकार से जमाएंगे और इसके ऊपर भी हमें डबल सिलाई लगा देनी है। इस प्रकार से हमारे बॉक्स की सिलाई कंप्लीट हो जाती है। अब मैं इसका फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो like, comment, share and subscribe ज़रूर करना। तो इस प्रकार से हम देखिए खूब सारे पेन और पेंसिल इसके अंदर हम डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। बाय।